लाठियां बरसाई। आज हमारे साथ बातचीत करने के लिए पूर्व कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह हैं। किस तरीके से देखते हैं किसान सलाहकार अपनी मांगों को लेकर विधानसभा घेराव करने के लिए पहुंच रहे थे, लेकिन अब लाठियां बरसाई जा रही है उन पर?
देखिए, अपनी मांगों को लेकर के और किसी को भी लोकतंत्र में और प्रदर्शन करने पर, शांतिपूर्ण धरना करने पर, अपनी बात को रखने के लिए, सरकार तक पहुंचने के लिए भी अगर वो कुछ उद्यम करते हैं तो सरकार हिंसा नहीं करती और लोकतंत्र में हिंसा का कोई स्थान भी नहीं है।
जी। जी। जी।
शांतिपूर्ण प्रदर्शन पर यदि लाठी चलाई जाती है, उन्हें घायल किया जाता है, मारा पीटा जाता है, जाहिर है कि सरकार के पास जो सवाल हैं उन सवालों का जवाब नहीं है, जिन सवालों का सामना जनता कर रही है।
जी। तो सरकार बच रही है।
सरकार तो वही, उनके पास जवाब ही नहीं है।
जी।
तो यह सब सरकार ऐसे में ऐसी सरकारें करती हैं, लेकिन ये लोकतंत्र की हत्या होती है। किसान सलाहकार मैं कृषि मंत्री रहा हूँ और उनकी मांगों को मैं जानता हूँ।
जी।
संवेदनशीलता तो यही थी कि उनके साथ बैठ के बात करते, और मैंने उस समय भी सरकार से कहा था और मैं उन बातों को लाया था। विभाग के सारे अधिकारी, सेक्रेटरी, डायरेक्टर सब लोगों के साथ बैठ के, उनके प्रतिनिधियों के साथ बैठ के बैठक किया था और उसमें एक राय बनी थी कि ये परामर्शी हैं, ये सलाहकार हैं, तो इन्हें सरकारी सेवा के कर्मचारी के रूप में देखा जाए, इसलिए ज़रूरी है कि ये फुल टाइम कंट्रैक्ट, ये कंट्रैक्चुअल सर्विस में कम से कम आ जाए।
जी। जी।
तो हम इनको कंट्रैक्चुअल सर्विस में परिवर्तित करने के लिए इनकी सेवा को, तो हमने इसका प्रयास उस समय किया था। लेकिन अब तो हम लोगों की सरकार देखिए सेवा करने के लिए चुनी हुई सरकार थी, जनता ने सेवा करने का अवसर दिया था, लेकिन जिन्हें जनता ने रिजेक्ट किया था आज वही शासन कर रहे हैं।
जी। जी।
तो जो संवेदनाएं होनी चाहिए थी जनता के प्रति, लोकतंत्र के प्रति, लोकतंत्र के भावनाओं के प्रति, वो ऐसी सरकार में नहीं हो सकती जिसको गाहे बगाहे किसी तरह से वो एक्सीडेंटल कहिए, दुर्घटना बस कहिए, लोकतंत्र की दुर्घटना है कि ऐसे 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 दल को और शासन करने का अधिकार मिल जाए जिसे जनता ने रिजेक्ट किया हो।
जी।
तो ऐसे में ऐसी घटनाएं घटेंगी और आज घटी हैं। घटना बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। बात करने के बजाय लाठी बरसाना।
लेकिन प्रशासन का कहना है कि हमने समझाने की कोशिश की, हमने सुझाव दिया कि गर्दनीबाग धरना स्थल पर पहुंचे, सचिव से मिलकर बात करें, लेकिन किसान मानने के लिए तैयार नहीं थे।
ये ये कौन अधिकारी बता रहे थे ऐसा?
एसडीएम कह रहे हैं पटना सदर के।
अब एसडीएम एसडीएम के बस की बात है क्या कि एसडीएम उनके सवालों का जवाब देते? ये सरकार के स्तर का है।
जी।
सरकार को संदेश देना चाहिए कि हम बात करने को तैयार हैं।
तो कहीं ना कहीं आप मानते हैं कि कुमार सर्वजीत की ये ढिलाई है?
और ढिलाई नहीं है, सरकार बात ही नहीं करना चाहती, ढिलाई क्या है?
जी।
ये सरकार बात नहीं करना चाहती है, बात करने से भाग रही है। इन सवालों का जवाब नहीं है उनके पास जिन सवालों का सामना जनता कर रही है।
जी।
तो ऐसे में जो यह सब हो रहा है, ये नकारात्मक कार्रवाइयाँ हैं, हो रही है।
जी।
सरकार की जितनी भर्त्सना की जाए कम है। अब कल हम भी, हम लोग भी सड़क पर रहेंगे।
जी।
भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता, भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश का पूरा नेतृत्व और कल रहेगा गांधी मैदान में, और वहाँ से विधानसभा मार्च करेंगे।
जी।
और हम जानते हैं कि हमें भी रोका जाएगा, जबकि विधानसभा मार्च में हमें भी जाने की इजाज़त नहीं होगी तो फिर लाठियाँ चलेंगी।
जी।
और इस भटियारी और खानगी सरकार के द्वारा कुछ भी किया जा सकता है, गोलियाँ भी चल सकती है।
अमरिंदर जी, पाँच दिन का मानसून सत्र है, इसमें लगातार जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं, नियोजित शिक्षक हैं, सरकार से मांग कर रहे हैं। आज किसान सलाहकार भी सड़क पर उतरे हुए थे, कल आप लोग भारी संख्या में उतरने वाले हैं। क्या लगता है सरकार के ऊपर इसका असर होगा?
देखिए, सरकार के ऊपर असर हो या न हो,
जी।
लेकिन हमारा यह कर्तव्य है। हमको तो जागते रहो जागते रहो की जवाबदेही अचानक मिल गई, हम तो सेवा करने वाले थे, लेकिन अब तो हम जगाते ही रहेंगे ना।
जी।
जनता के अधिकारों की जो सशक्त लड़ाई है, संघर्ष है, उसके लिए संघर्ष करते रहेंगे, इस लड़ाई को हम लड़ते रहेंगे। ये हमारा कर्तव्य है और अपने कर्तव्य का हम पालन करेंगे। और हमने तो पहले ही घोषणा किया था, भारतीय जनता पार्टी ने घोषणा किया है कि सदन से सड़क तक लड़ाई जनता की लड़ेंगे।
तो देखिए, ये थे हमारे साथ पूर्व कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह। जिस तरीके से आज किसान सलाहकारों के ऊपर लाठियां बरसाई गई, ये कह रहे हैं कि बेहद ही दुर्भाग्यपूर्ण है। सरकार है अब जनता के सवालों से बचने का पूरा प्रयास कर रही है। कल बीजेपी भी शिक्षक अभ्यर्थियों के समर्थन में सड़क पर उतरने वाली है, उस पर भी इनका अंदेशा है कि सरकार की तरफ से पूरा रोकने की कोशिश की जाएगी। अब देखने वाली बात हो कि आखिरकार कल क्या होता है। फिलहाल आज किसान सलाहकारों के ऊपर लाठियां बरसाई गई, विधानसभा घेराव करने के लिए जा रहे थे और प्रशासन के रोकने के बावजूद भी किसान सलाहकार रुकने के लिए तैयार नहीं थे। फिलहाल इस खबर में इतना ही। Navbharat Times के साथ बने रहे। पटना से साकेत कुमार।
चार्जशीटेड के बारे में नहीं।